नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ये सभी आपकी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें आपने देखा है कि सबसे पहले हम लोग इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं और इतिहास में भी सबसे पहले हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास देख रहे हैं। और इसमें अभी तक आपने देखा होगा दो चैप्टर हम लोग कवर कर चुके हैं, एक तो आपका प्रागैतिहासिक एवं ताम्रपाषाणिक काल और एक आप लोग हड़प्पा सभ्यता भी देख चुके हैं। और आज की इस क्लास में हम लोग ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल के बारे में बात करेंगे। इससे पहले आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग स्टेट PCS या सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं तो आप लोग इस प्लेलिस्ट सूची को जरूर कवर करिएगा। इसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और मुझे लगता है कि जो आपका प्रीलिम्स का पहला पेपर होता है ना, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट कहते हैं, तो ये सभी कवर हो जाएगा। और आप देखिए कि एक आपका बेस भी मजबूत हो जाएगा सभी सब्जेक्टों का, फिर चाहे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, जियोग्राफी हो, इकोनॉमी हो, साइंस हो। और जब आप लोग मुख्य परीक्षा की तैयारी करेंगे, आंसर राइटिंग करेंगे, तो उसमें आप लोगों के लिए काफ़ी फायदेमंद भी रहेंगी एक क्लास में। और आप लोगों के पास अगर टाइम है तो आप लोग NCERT जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग इस चैप्टर को देखते हैं और ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल के बारे में जानते हैं। आप सभी को मालूम होना चाहिए कि आपका जो सिंधु सभ्यता का जब पतन होता है, हड़प्पा सभ्यता का पतन होता है, तो उसके बाद एक नवीन संस्कृति प्रकाश में आती है और उसके विषय में संपूर्ण जानकारी हमें वेदों से मिलती है और इसलिए इस काल को हम वैदिक काल के नाम से जानने लगते हैं। यानी कि इस समय के उस समय के बारे में जानकारी हम वेदों से इकट्ठी करते हैं, वेदों से पर एक तरह से जानते हैं कि उस समय क्या व्यवस्था थी, किस तरह की राजनीति व्यवस्था थी, इसलिए हम लोग इसे वैदिक काल कह देते हैं। और इस सभ्यता के संस्थापक आर्य थे, इसलिए इसे आर्य सभ्यता भी कहते हैं हम लोग। आर्य शब्द का मतलब होता है श्रेष्ठ, उत्तम, उदात्त, अभिजात, कुलीन, ये भी आप लोग याद रखिएगा। वैदिक काल को भी हम लोग दो भागों में बांट लेते हैं। और देखिए आप लोग को कॉलेज या फिर आप देखिए टेंथ ट्वेल्थ नहीं है ये कि आप लोग रट लें और आप लोग जाके पेपर में छाप दें। यहाँ आप सभी जानते हैं कि अगर आप लोगों ने स्टेट PCS, जिसमें MPPSC, UPPCS, Bihar, Rajasthan, Chhattisgarh, इस तरह के तमाम स्टेट आपके एग्जाम करवाता है, या सिविल सर्विस, इनके आप लोग प्रीलिम्स के क्वेश्चंस देखिए, मुख्य परीक्षा के क्वेश्चंस देखिए, ज्यों के त्यों आपने देखा होगा क्वेश्चंस नहीं आते हैं। तो आप लोगों को समझदारी रखनी होगी और हर सब्जेक्ट को आपको समझने की कोशिश करनी होगी, रटने की बजाय समझने पर ध्यान दीजिए।
ऋग्वैदिक काल को आप लोग वैदिक काल को दो भागों में बांट देते हैं, एक तो ऋग्वैदिक काल और एक आपका उत्तर वैदिक काल। सबसे पहले अगर हम लोग ऋग्वैदिक काल की बात करें तो 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व के समय पीरियड में आपका रहता है ऋग्वैदिक काल। कितना? 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक। ऋग्वैदिक काल की जानकारी हमें साहित्यिक और पुरातात्विक स्रोतों से प्राप्त होती है। और ऋग्वेद के बारे में अगर हम लोग बात करें तो साहित्यिक स्रोत में इस काल की जानकारी ऋग्वेद संहिता से होती है और इसकी रचना आप देखेंगे 1500 से 1000 ईसा पूर्व के बीच मानी जाती है। और ऋग का अर्थ होता है छंदों और चरणों से युक्त मंत्र, और यह एक ऐसा ज्ञान वेद है जो ऋचाओं में बद्ध है और ये इसे आप लोग ऋग्वेद कहते हैं। ऋग्वेद में कुल 10 तो आपको मंडल देखने को मिलेंगे। ये वनडे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। कितने मंडल हैं? 10, और 1028 आपको सूक्त देखने को मिलेंगे। ऋग्वेद में पहला और दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया है, यानी कि सबसे नए आपकी अगर आपसे पूछे कि मंडल कौन से हैं तो पहला और दसवां। दूसरा, दूसरे एवं सातवें मंडल को गौत मंडल के नाम से आप लोग जानते हैं। किसके? गौत मंडल के, क्योंकि इन, इन मंडलों की रचना किसी खास गोत्र से संबंधित एक ऋषि परिवार ने की थी। और ऋग्वेद की अनेक बातें जिंदा अवस्था ईरानी भाषा का ग्रंथ है, इसमें भी से भी मिलती हैं। और इसके अगर हम लोग पुरातात्विक स्रोत की बात करें तो आप देखेंगे बोगज कोई अभिलेख, ये 1400 ईसा पूर्व का है। इससे भी हम लोग ऋग्वेद के ऋग्वैदिक काल के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं। अगर इसके बारे में हम लोग बात करें तो ये चित्र धूसर मृदभांड है और कस्सी अभिलेख 1600 ईसा पूर्व का। खुदाई में हरियाणा के पास भगवानपुरा से 13 कमरों का मकान, पंजाब में 3 स्थलों जो ऋग्वैदिक काल से जुड़े हुए हैं। तो ये भी याद रखिएगा, जरूर याद रखना चाहिए, मुझे लगता है क्या रखना चाहिए, याद रखना चाहिए। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका उत्तर वैदिक काल आता है और इसमें आप देखेंगे 1000 से 600 ईसा पूर्व के समय का समय रहता है इसका पीरियड, काल पीरियड। साहित्यिक स्रोत की बात करें तो इस काल के अध्ययन के महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत यजुर्वेद हो गया, सामवेद हो गया, अथर्ववेद हो गया, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद प्रमुख हैं। यानी कि उत्तर वैदिक काल के बारे में हम लोग जानकारी इसी से, यजुर्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से, ब्राह्मण, अरण्यक या उपनिषद से ही इकट्ठी करते हैं। जिसमें सबसे पहले अगर हम लोग यजुर्वेद के बारे में बात करें तो यह एक गद्य ग्रंथ है और इसमें यज्ञ विधियों का बल दिया गया है, यज्ञ विधियों पर बल दिया गया है। इसके दो भाग हैं, एक तो कृष्ण यजुर्वेद और दूसरा है आपका शुक्ल यजुर्वेद। और इससे संबंधित पुरोहित को आप लोग अध्ययन रियु कहते हैं, अधरियु कह, कहते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में यजुर्वेद, यजुर्वेद के बारे में याद रखिएगा, यज्ञ विधियों से संबंधित है। सामवेद के बारे में बात करें तो 75 सूक्तों को छोड़कर शेष सूक्त ऋग्वेद से लिए गए हैं इसमें। यह भारतीय संगीत शास्त्र का प्राचीनतम पुस्तक है और आप सभी से कई बार पूछ लेता है किस सामवेद को संगीत का जनक कहा जाता है, तो आप सभी जानती है सामवेद को। इसका पाठ उद्गाता नामक पुरोहित करते हैं और सामवेद के तीन पाठ हैं, कुथुम संहिता, जैमिनीय संहिता और रामायणीय संहिता। फिर आपका अथर्ववेद आता है, इसमें 20 कांड, 731 सूक्त, 5987 मंत्रों का संग्रह है। इसमें लगभग 200 मंत्र ऋग्वेद से लिए गए हैं। और अथर्ववेद में आप लोग तंत्र मंत्र संकलित की से संबंधित है। इसमें औषधि और विज्ञान संबंधी जानकारी भी मिलती है। इसकी दो शाखाएं पिप्पलाद और सोनक। यानी कि आप समझिए कि एक तरह से जो यजुर्वेद है ये आपका यज्ञ कर, इस तरह की कर्मकांडों से संबंधित है। सामवेद आपका संगीत से संबंधित है। अथर्ववेद आप देखेंगे आपका तंत्र मंत्र जादू टोने से संबंधित है, ठीक है। पुरातात्विक अगर हम लोग स्रोतों की इसमें बात करें, इसमें आप देखेंगे चित्तित धूसर मृदभांड हो गया और लोहे के उपकरण। और याद रखिए सबसे पहले आपको अगर देखने को मिलेगा लोहे का प्रयोग तो उत्तर वैदिक काल में ही से ही शुरू हुआ है। और सबसे पहले आप देखेंगे अतरंजी खेड़ा से ये लोहे के साक्ष्य मिले। उत्तरी काले पॉलिशदार मृदभांड आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अभी तक चित्तित धूसर मृदभांड से जुड़े 750 स्थल प्रकाश में आ चुके हैं और इसमें से केवल 30 की ही खुदाई हुई है। कितनी? 30 की ही खुदाई हुई है। ये आप लोग याद रखिएगा। ये आप देखिए वेद की बात करें तो ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। ब्राह्मण में देखें तो ऐतरेय, को, कौशिक की, जैमिनीय, पंचविश या तान, तांडय, सतपथ, तैत्तिरीय, गोपथ। उपनिषद में आप देखेंगे ऐतरेय, कौशिक की, छंदोग, केन, तैत्तिरीय, कठ, श्वेता, श्वेतासुर, ईस, ब्राह्मण, बहरादांडक, पिसन, मुंडक, मांडुक, ऐतरेय, अरण्यक में को, कौशिकी, जैमिनी, छंदोग, तैत्तिरीय, वह, वहदारण्य। अग्नि देवता की बात करें तो ये इसमें आप देखेंगे अग्नि, सूर्य, वायु, चंद्रमा, होत, होता, उद्गाता, अथर्व्यु और ब्रह्मा। एक तरह से आप देखिए कि ऋग्वेद, फिर आप देखेंगे ये आपको ब्राह्मण में देखने को मिलेगी ऐतरेय कोशित की, और उपनिषद में ऐतरेय कोशित की, अरण्यक में ऐतरेय कोशित की, और देवता इस समय के थे अग्नि सबसे प्रमुख, और इसके अध्येता को होत या होता कहते थे। सामवेद में देखेंगे तो इसमें जैमिनी है, पंचविश या तांडय ये ब्राह्मण में, और उपनिषद में देखेंगे छांदोग, कैन, ठीक है, और जैमिनीय छंदोग ये अरण्यक में सूर्य समय के काफी अच्छे देवता हुआ करते थे महत्वपूर्ण, उद्गाता इसके अध्येता को कहते हैं। यजुर्वेद में सतपथ और तैत्तिरीय, और उपनिषद में देखेंगे तो तैत्तिरीय, कठ, और श्वेतासुर ईश। बृहदारण्यक, इसमें आप देखेंगे अरण्यक में बृहदारण्यक और वायु इस समय की काफी महत्वपूर्ण देवता थे। अधर्यु इसके अधेता को कहते हैं। अथर्ववेद में गोपथ ब्राह्मण, कृष्ण मुंडक मांडुक, इसमें चंद्रमा सबसे प्रमुख देवता थे। ब्रह्मा इसके अध्येता रहे हैं। तो ये भी याद रखिएगा, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन मोटी मोटी बातें हैं। देखिए ऋग्वैदिक कालीन नदियां हैं और याद रखिए इनके अभी के नाम हो गए और उस समय के नाम, जैसे सतलज, अभी आप लोग जिस नदी को सतलज के नाम से जानते हैं, ऋग्वेद काल में उसे सतुद्दी के नाम से जानते थे। चैनाव के नाम से जिसे आप लोग जानते थे, जानते हैं अभी, उसे अस्कनी के नाम से एक समय जानते थे ऋग्वैदिक काल में। ब्यास को विपाशा, काबुल को कोभा, गंडक को सदानीरा, स्वात को स्वस्तु, रावी को परुष्णी, झेलम को वितस्ता, गोमती को गोमल, घग्गर को द्रसदुति, कुर्रम को क्रोमो। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये आप देखिए कि आपके मंडल हो गए, उनके रचयिता हो गए। प्रथम मंडल सतार्चिन इसके रचयिता रहे, द्वितीय मंडल बृहत्समद इसके रचयिता रहे, तृतीय मंडल विश्वामित्र, और ये गायत्री मंत्रों का उल्लेख किया गया है तृतीय मंडल में। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। इसके रचयिता कौन है? विश्वामित्र। चतुर्थ मंडल में आप देखेंगे वामदेव, कृषि कार्य का उल्लेख किया गया है। पंचम में अत्रि इसके रचयिता रहे। षष्ठ में आप देखेंगे भारद्वाज इसके रचयिता रहे। हर हरियूपिया का उल्लेख किया गया है। सप्तम मंडल में आप देखेंगे वरिष्ठ इसके रचयिता रहे हैं, दसराज युद्ध का वर्णन मिलता है। अष्टम मंडल कर्ण व अंगीरा इसके रचयिता रहे हैं, वाल खिल का विवेचन मिला है। नवम मंडल में पौ मान इसके रचयिता रहे हैं, सोम देवता को समर्पित है। दसम महाक्षुद्रक इसके रचयिता रहे हैं, विवाह एवं नदी सूक्त, पुरुष सूक्त के बारे में इसमें इससे संबंधित है ये। ठीक है, ऋग्वैदिक काल का भौगोलिक विस्तार हो गया। देखिए ऋग्वैदिक काल इस तरह से फैला हुआ था पूरा, आप देखेंगे ये भारत का map देखते हैं ना, यहाँ पाकिस्तान आप लोग देख रहे होंगे, तो ये आपको देखने को मिलेगा। ब्रह्मपुत्र, पर्वत समुद्र, पूर्वा समुद्र, दक्षिण समुद्र, इन सबको याद रखिएगा। ये map हो गया। अगर हम लोग ऋग्वैदिक योग भौगोलिक ऋग्वैदिक काल की भौगोलिक विस्तार की बात करें तो आप देखेंगे कि इसमें क्या देखेंगे कि इसका जानकारी, इसका विस्तार की जानकारी का मुख्य स्रोत ऋग्वैदिक है। इसकी पुष्टि पुरातात्विक स्रोतों से प्राप्त हुई है। ऋग्वेद में बयालीस नदियों की चर्चा की गई है, लेकिन उन्नीस का ही नामोल्लेख भी किया गया है। यानी कि ऋग्वेद में आप देखेंगे बयालीस नदियों की चर्चा की गई है, लेकिन नामों की अगर उल्लेख की बात करें तो उन्नीस नदियों का ही उल्लेख, नामों का उल्लेख किया गया है।
सिंधु की पश्चिमी सहायक नदियां नदियां कुंभा, स्वात, कुर्रम, गोमल तथा सिंधु की पूर्वी सहायक नदियां देखेंगे विपाशा, सतलुज, रावी, चेनाब थी। ऋग्वेद में राजस्थान की नदियां सरस्वती, द्रसदुती, अप, अपाया आदि का उल्लेख, कश्मीर की मरुद वृद्धा नदी, मूज मूजवंत पर्वत, धनु मरुस्थल का उल्लेख और समुद्र का उल्लेख भी मिला है। गंगा का एक बार और यमुना का तीन बार भी उल्लेख मिला है। गंगा का एक बार और यमुना का तीन बार। गंगा के पूर्वी पूर्व में किसी नदी का उल्लेख नहीं मिलता है। यह पूर्वी सीमा थी। और पुरातात्विक स्रोतों में आप देखेंगे तो धूसर चित्रित धूसर मृदभांड स्थल जो पूर्वी पंजाब, राजस्थान, हरियाणा से प्राप्त हुए हैं। नागर कटपालन दधेरी से चित्रित धूसर मृदभांड के साथ लोहे उपकरण भी की अनुपस्थिति रही है। आर्यों का भौगोलिक विस्तार देखेंगे तो अफगानिस्तान, उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत, बलूचिस्तान, कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक विस्तृत था, फैला हुआ था। जबकि पंजाब इनका मुख्य क्षेत्र था, क्योंकि सप्त सैंधव क्षेत्र का विशेष महत्व हुआ करता था इस समय। वहीं अगर हम लोग उत्तर वैदिक भौगोलिक विस्तार की बात करें तो उत्तर वैदिक काल में आर्य सभ्यता का भौगोलिक क्षेत्र काफी व्यापक एवं विस्तारित था। उत्तर वैदिक ग्रंथों में पूरब की ओर आर्यों के बढ़ने का प्रमाण मिलता है, जहां ऋग्वेद में यमुना और गंगा नदी का गंगा नदी को वैदिक आर्यों की पूर्वी सीमा बताया गया था और वहीं उत्तर वैदिक ग्रंथ में आप देखेंगे स्वीकार किया गया है। उनका उनका कार्यक्षेत्र अब गंगा यमुना द्वाप हो गया और शतपथ ब्राह्मण में गंगा का जिक्र और तैत्तिरीय आरण्यक में गंगा यमुना द्वाप में बसे लोगों का विशेष महत्व था। उत्तर वैदिक काल में वरुणावती नदी के किनारे काशी राज्य की स्थापना होती है और इस काल में सदानीरा गंडक नदी वैदिक आर्यों की पूर्वी सीमा बन बन गई थी। उत्तर का उत्तर वैदिक काल के साहित्य में हिमालय, हिमसागर, हिंद सागर, महासागर, विंध्य पर्वत आदि का उल्लेख उनकी भौगोलिक परिसीमाओं के विस्तार की ओर संकेत करता है। अगर हम लोग ऋग्वैदिक काल की कालीन राज्य व्यवस्था की बात करें तो आप देखेंगे ऋग्वैदिक काल की राजनीतिक व्यवस्था के ज्ञान का स्रोत ऋग्वेद ही है। जो ऋग्वेद है ना, वही है, उससे ही जानकारी हम लोग करते हैं। इसमें उल्लेखित तथ्यों से ज्ञात होता है कि सांगठिक संगठनिक कबिल संगठनिक दृष्टिकोण से ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक व्यवस्था सरल और कबीलाई संरचना पर आधारित थी। यानी कि कहने का मतलब है कि ऋग्वैदिक कालीन जो आप देखिए कि आपका क्या राजनीतिक व्यवस्था थी, ये आप देखिए कि सरल व्यवस्था थी राजनीतिक व्यवस्था और कबीलाई संरचना पर ही आधारित थी, थी। इस काल में राज्य निर्माण के घटक अनुपस्थित थे। राज्य क्षेत्र आधारित न होकर जन आधारित था। ऋग्वैदिक आर्य स्थायी जीवन नहीं जीते थे। ऋग्वैदिक राजनीतिक व्यवस्था एक जनजातीय सैन्य लोकतंत्र थी। इसका शक्ति का स्रोत कबीलाई परिषद हुआ करती थी। और आप सोचिए लोकतंत्र, उस समय भी लोकतंत्र का उल्लेख हो रहा है।
राजपद युद्ध की आवश्यकताओं के अनुकूल था और राजा के दो प्रमुख कर्तव्य थे, एक तो युद्ध में अपने कबीले का नेतृत्व करना और अपने कबीले के लोगों की रक्षा करना। राजा को जनस्य गोपा कहा जाता था। क्या कहते थे? जनस्य गोपा। राजा भारी भरकम उपाधि धारण नहीं करता था। राजा की शक्ति पर कबायली संस्थाओं द्वारा नियंत्रण रखा जाता था। तो आप समझिए कि आज के राजनेताओं को भी सीखना चाहिए, आज के जो अपने आप को राजा समझते हैं ना नेता, उन्हें भी सीखना चाहिए कि इनका भी दायित्व आप देखिए कि अपने कबीले, अपने लोगों के प्रति है और अपने लोगों की रक्षा करना, उनके सुख दुख में शामिल होना, इनका भी कर्तव्य होना चाहिए। भारी भरकम अपने आप पर खर्च नहीं करना चाहिए, भारी भरकम आप अपने आप को दिखाना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये आप ऋग्वैदिक काल की राजनीतिक व्यवस्था से आप सीख सकते हैं आज के नेता, लेकिन सीखें तब तो। और भी आप देखेंगे यहाँ कर प्रणाली विकसित नहीं हुई थी, यानी कि कर नहीं लिया जाता था। बलि की चर्चा है जो एक स्वैच्छिक कर था। व्यवस्थित नौकरशाही का विकास नहीं हुआ था। युद्ध में लूट का भाग आमदनी का मुख्य जरिया था। अधिकारियों की संख्या अत्यंत सीमित थी और युवराज, पुरोहित, सेनानी, राज्यपति आदि प्रमुख अधिकारी हुआ करते थे। स्पष्ट नौकरशाही का विकास नहीं हुआ था। राजा के सहयोगी ही प्रशासन में मदद करते थे। इस काल में सेनानी का जिक्र था, लेकिन स्थायी सेना का विकास नहीं हुआ था। विष द्वारा युद्ध में हिस्सा लिया जाता था। सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई कुल अथवा परिवार हुआ करती थी। इसके बाद आप देखेंगे ग्राम, विष, जन आदि प्रमुख थी और जन प्रशासन की सर्वोच्च इकाई थी जिसका उल्लेख 275 बार मिला है। कितना? 275 टाइम। जनपद इकाई विकसित नहीं थी। इस काल में विभिन्न संस्थाओं का विकास हुआ जिसमें सभा थी जो ज्येष्ठ जनों की संस्था थी, समिति जनसाधारण की संस्था थी जिसमें स्त्रियां भी भाग लेती थी और विदथ आर्यों की प्राचीनतम संस्था थी जो सैनिक कार्यों से समृद्ध थी। तो ये भी याद रखिएगा। आर्यों की संस्थाओं की देखें तो सभा, इसमें आप देखेंगे कुलीनों की संस्था थी ये। समिति की बात करें तो सर्वसाधारण की भागीदारी, अध्यक्ष ईशान, विदथ, ये आर्यों का प्राचीनतम संस्था थी। ये विद्वान और आर्यों का मूल स्थान के बारे में बताते हैं विद्वान कि आर्य कहाँ से आए हुए थे, कहाँ इनका मूल स्थान था। ये कई बार पूछ लेता है आपसे। तो आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया किसने बताया? प्रोफेसर मैक्स मूलर ने। उत्तरी ध्रुव किसने बताया? बाल गंगाधर तिलक ने। सप्त सैंधव प्रदेश किसने बताया? डॉक्टर अविनाश चंद चंद दास ने। ब्रह्म ऋषि देश किसने बताया? गंगानाथ झा ने। दक्षिणी रूस नेहरिंग एवं प्रोफेसर गार्डन चाइल्ड ने बताया। और हंगरी तथा डेन्यूब नदी घाटी अथवा एक गाइल्स गाइल्स महोदय ने बताया। जर्मनी का मैदानी भाग एक प्रोफेसर पहनका ने बताया। और तिब्बत को बताया है इनका आर्यों का मूल निवास स्थान दयाराम सरस्वती ने। तो इन सबके नाम याद रखिएगा, अगर कभी आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो वहां आप लोग इनका भी उल्लेख कर सकते हैं।
अब आपने अब आपने ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक व्यवस्था देख ली, अब यही आप लोग उत्तर वैदिक राजनीतिक व्यवस्था देख लीजिए, दोनों में तुलना कर लीजिए। उत्तर वैदिक राजनीतिक व्यवस्था की जानकारी सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और इसके तथा इसके ब्राह्मण अरण्यक उपनिषदों एवं उपनिषदों से होती है और इसका विस्तार उत्तरी दोआब तक था। और इस काल में राज्य जन आधारित से क्षेत्र आधारित हो गए थे। यहाँ कुरु, पंचाल, काशी, कौशल आदि नवीन जनपदों का हिस्सा विकास हुआ। इस काल में जीवन में स्थायित्व आ गया था और आर्यों का प्रसार आप देखेंगे सप्त सैंधव क्षेत्र से व्यापक क्षेत्र में हुआ था। और इस काल में राजा की स्थिति अधिक स्पष्ट हो गई थी। परवर्ती ग्रंथों में राजा के लिए विभिन्न उपाधियां प्रचलित थी। ऐतरेय ब्राह्मण से अलग-अलग क्षेत्रों के लिए अलग-अलग शासकों की उपाधि मिलती और जन का स्थान अब जनपदों ने ले लिया। परिषदों पर राजकीय प्रभाव में वृद्धि हो गई। आप सभी जानते हैं कि जब छोटे-छोटे राज्य या केंद्र आप देखिए जनपद बना दिए जाएंगे तो उनके अलग-अलग शासक भी तो होंगे, वहां की देखभाल करने के लिए अलग-अलग शासक भी तो रखे जाएंगे, ठीक है। ये आप देखेंगे ऐतरेय ब्राह्मण में वर्णित शासन प्रणाली भी है। ये आप देखिए क्षेत्र हो गया और उनका वर्णन हो गया। जैसे पूर्वी में प्रणाली थी, इसमें साम्राज्य और यहाँ का शासक हुआ करता था, सम्राट के नाम से जानते थे। पश्चिम में आप देखेंगे स्वराज और यहाँ स्वराट के नाम से इसे जानते थे। उत्तर में वैराज, वैराज्य इसे यहाँ विराट के नाम से, दक्षिण में भोज, भोज के नाम से, और जो मध्य देश था इसे इसे राज्य कहते थे और राजा यहाँ का शासक हुआ करता था। राष्ट्र शब्द को प्रदेश का सूचक और पहली बार इसी काल में प्रकट हुआ। ये पंचाल सर्वाधिक विकसित राज्य था और शतपथ ब्राह्मण में इसे वैदिक सभ्यता का सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि भी कहा गया है। इस काल में आर्य द्वाब क्षेत्र बस में बसे, जिसमें कृषि के विस्तार के परिणाम स्वरूप सुव्यवस्थित कर प्रणाली का विकास हुआ। इस काल में बलि के अतिरिक्त शुल्क एवं भाग का भी उल्लेख मिलता है। भाग दुग्ध अर्धमंत्री का भी उल्लेख मिलता है और कर संग्रह के लिए स्थायी प्रशासन की आवश्यकता महसूस की गई। इस काल में बारह रत्नियों अधिकारियों की सूचना भी मिलती है। अधिकारी राजा के प्रत्यक्ष नियंत्रण में रहते थे, आम लोगों से प्राप्त करों द्वारा उनका पोषण होता था। सेनानी, सेनापति, सूत, रथ सेना का नायक, ग्रामीणी और संहिता, भागदुग्ध आदि के साथ साथ स्थापित एवं सतपति आदि प्रांतीय पदाधिकारियों के नाम का उल्लेख मिलने लगा उत्तर वैदिक काल में। और आप सभी जानते हैं कि जब कर इकट्ठा करने की व्यवस्था हो जाएगी तो अर्थमंत्री हो जाएगा, वित्त मंत्री एक तरह से आप समझ लीजिए इसे। और इस काल में स्थायी सेना का विकास नहीं हो पाया अभी भी, और प्रशासन की सर्वोच्च इकाई जन की जगह जनपद स्थापित हो गई और जन पर जन परिषदों का महत्व इस काल में कम हो गया। अथर्ववेद में सभा समिति को प्रजापति की प्रजापति की दो पुत्रियों का पुत्रियों के समान माना गया है। इस काल में विभिन्न यज्ञों से राजा की प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई और यानी कि दिखावा भी होने लगा। जैसे यज्ञ यज्ञ देख लीजिए, प्रमुख यज्ञ राजसूय यज्ञ राजा का राज्याभिषेक के समय होता था। इस अनुष्ठान से प्रजा को यह विश्वास हो जाता था कि उसने, उससे सम्राट को दिव्य शक्ति मिल गई और इसमें सोम पिया जाता था और यह यज्ञ में राजा रत्नियों के घर जाता था। तो आप समझ सकते हैं कि इस समय दिखावा शुरू हो चुका है आपका। अश्वमेघ यज्ञ राजा द्वारा छोड़ा गया घोड़ा जिन जिन क्षेत्रों में बिना प्रतिरोध के गुजरता था उस सब पर राजा का एक छत्र राज्य स्थापित हो जाता था। सर्वाधिक महत्वपूर्ण यज्ञ था ये। फिर आप देखेंगे वाजपेयी यज्ञ होने लगा। एक इसलिए होता था, इसमें आप देखेंगे कि इसमें यह होता था कि इसमें राजा रथों की दौड़ का आयोजन करता था, जिसमें राजा सहयोगियों द्वारा विजयी बनाया जाता था। यह खाद्य एवं पान से संबंधित था। और फिर अग्निष्टोम, ये आप देखेंगे इसमें इस यज्ञ में सोम पिया जाता था, अग्नि को पश, पशु बलि दी जाती थी। ठीक है, अगर हम लोग ऋग्वैदिक काल के समाज की सामाजिक व्यवस्था की अगर बात करें, किसकी? सामाजिक व्यवस्था की, तो ऋग्वैदिक समाज एक जनजातीय या कबायली समाज था और सामाजिक संरचना का आधार इसमें सगोत्रता थी। इस आधार पर समाज कुछ हद तक समतामूलक था। प्रारंभ में आर्य अविभाजित थे तथा विष, क्या विष आप देखेंगे इसमें विष नामक कबीले से समृद्ध थे। ऋग्वैदिक समाज तीन भागों में विभक्त था, पुरोहित, राजन और सामान्य लोग। पुरोहित हुआ करते थे, राजा लोग हुआ करते थे और आम लोग हुआ करते थे। ठीक है, और वर्ण विभाजन की शुरुआत के लक्षण दसम मंडल पुरुष सूक्त प्रकट प्रकट होने लगे थे इसमें, लेकिन सामाजिक गतिशीलता बाधित नहीं हुई। उदाहरण स्वरूप विश्वामित्र राजेंद्र वर्ग से थे, परंतु पुरोहित का काम करते थे। समाज का मूल आधार परिवार था, जो पितृ सत्तात्मक हुआ, पितृ सत्तात्मक हुआ करता था। यानी कि हमने कहने का मतलब है कि पिता के बाद पुत्र ही राजा बनेगा। ठीक है, पिता का परिवार के अन्य सदस्यों पर प्रभावी नियंत्रण रहता था। उदाहरण के लिए एक स्थान का पर उल्लेख है कि रिजास को उनके पिता ने अंधा बना दिया था। बहु पत्नीवाद के संकेत मिलते हैं इस समय में, यानी कि एक से ज्यादा पत्नियां रखने के। पितृ सत्तात्मक समाज होने पर भी महिलाओं की स्थिति बेहतर थी। उन्हें शिक्षा, उपनयन संस्कार आदि का अधिकार था। भी यज्ञ और परिषदों में हिस्सा ले सकती थी। बाल विवाह प्रचलित नहीं था। विधवा विवाह और नियोग प्रथा प्रचलित थी इस समय। तो आप कह सकते हैं कि स्त्रियों की स्त्रियों की क्या थी, स्त्रियों की स्थिति काफी अच्छी थी इस समय। आर्य आप देखेंगे शाकाहारी और मांसाहारी थे। आज के ही लोगों के जैसे कुछ आप देखते हैं कि मांस भी खाते हैं, शाक शाकाहारी भी रहते हैं। इस काल में नमक का जिक्र नहीं मिलता है। सोम नामक पेय का पेय का उल्लेख ऋग्वेद के नवे मंडल में मिलता है। पगड़ी आभूषण स्त्री पुरुष दोनों में प्रचलित था, यानी कि पगड़ी आभूषण आप देखिए स्त्री भी पहनती थी, पुरुष भी पहनते थे। ऋग्वैदिक आर्य आमोद प्रमोद के जीवन में विश्वास रखते थे। जीवन के प्रति उनका दृष्टिकोण व्यवहारिक था। वे नृत्य तथा संगीत, रथ दौड़, घुड़दौड़, पासा आदि मनोरंजन के साधनों का प्रयोग भी करते थे।
फिर आप देखेंगे उत्तर वैदिक काल आता है, उत्तर वैदिक समाज। उत्तर वैदिक काल में आप देखेंगे कबीलाई संरचना में दरार आ गई। इस काल में आर्यों द्वारा स्थायी जीवन शैली अपनाए जाने के बाद आर्यों का विभाजन चार वर्गों में बट हो जाता है, ब्राह्मण, क्षत्रिय जो राजा होते थे, वैश्य और शूद्र। और इस काल में सामाजिक गतिशीलता बाधित हुई। चारों वर्णों में स्पष्ट अंतर किया जाने लगा कि फिर भी शूद्र की स्थिति बेहतर थी क्योंकि उसके संपर्क से परहेज नहीं किया जाता था। यानी कि आज जो आप लोग भेदभाव देखते हैं ना, यहीं से शुरू हो जाता है। इस काल में संयुक्त एवं पितृसत्तात्मक परिवार में मुखिया की स्थिति मजबूत थी। उसे संतानों को बेच सकने, गृह निकाला, संपत्ति से वंचित करने का अधिकार था। उदाहरण स्वरूप अजीगरत ने अपने पुत्र सुनासेप को सौ गाय देकर, गाय लेकर बलि को निमित्त बेच दिया था। तो यानी कि कहने का मतलब है कि पिता और मजबूत हो गया था, ठीक है। और इस काल में स्त्रियों की दशा तुलनात्मक रूप से गिरावट हुई है। यानी कि आप देखिए जो ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों की दिशा दशा थी ना, स्थिति थी ना, उससे आप देखिए उत्तर वैदिक काल में गिरावट देखने को मिलेगी। उन्हें उपनयन संस्कार और सभा में प्रवेश की अनुमति नहीं दी गई, नहीं रही। अब पहले आप देखते थे कि वो आप उपनयन में संस्कार में भाग ले सकती थी, सभा में भी भाग ले सकती थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में उन्हें रोक दिया गया। पुत्रियों को के जन्म को हतोत्साहित किया गया। उदाहरण के लिए ऐतरेय ब्राह्मण में पुत्री को दुख का कारण माना गया। यानी कि आजकल आप देखते हैं ना कि पुत्री, पुत्र, पुत्र, पुत्र जरूरी है, समाज में आपने देखा होगा, पुत्र नहीं होगा तो वंश नहीं बढ़ेगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। और बेटी की चाह में आप देखते हैं कि बेटियों के किस तरह से कत्ल होता रहता है, गर्भ में ही मार दिया जाता है। तो ये आप देखेंगे कब से दुख होने लगा, उत्तर वैदिक काल से। फिर भी शिक्षा का अधिकार, विधवा विवाह, नियोग प्रथा, अंतर जातीय विवाह सामान्य रूप से प्रचलित थे। गार्गी, मैत्री आदि शिक्षित स्त्रियों का उल्लेख मिलता है इस समय, ठीक है। और इस काल में आप देखें गोत्र की अवधारणा का विकास हुआ, जो आरंभ में केवल ब्राह्मणों में परंतु बाद में अन्य वर्गों में फैला। इस काल में आश्रम की अवस्था अवधारणा का विकास हुआ, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ। संन्यास आश्रम का विकास नहीं हुआ था इस समय, याद रखिएगा। आश्रम अवस्था से निजी उद्यम तथा सामाजिक नियंत्रण के बीच संतुलन लाने का प्रयास किया गया। खान पान और मनोरंजन ऋग्वैदिक काल की भांति रहे इस समय भी। फिर आप देखेंगे ऋग्वैदिक काल में आर्थिक जीवन किस तरह से रहा, तो निर्वाह अर्थव्यवस्था और पशुचारण का पर विशेष महत्व रहा। ऋग्वैदिक काल में पशुओं का उपयोग धन के रूप में होता था रही, और विविध गतिविधियां गौ के गौ के माध्यम से अभिव्यक्त की गई। गव्य, गव्य शब्द चारागाह हेतु, गवेषण, गोसु आदि शब्द युद्ध के लिए प्रयुक्त होते थे। यानी कि कहने का मतलब है कि गाय का काफी महत्वपूर्ण महत्व था इस समय। सीमित कृषि का प्रचलन था और ऋग्वेद में कृषि से संबंधित शब्द तैंतीस बार प्रयुक्त हुआ है। खाद के लिए करे शब्द का प्रयोग किया गया है। यव एवं धान्य का उल्लेख है, लेकिन चावल से अनभिज्ञ थे। कृषि को विशेष महत्व प्राप्त न होने से सीमित अधिशेष, कुंभकारी, रथ निर्माण, बड़ईगिरी, कांस, ताम शिल्प आदि प्रमुख उद्योग थे इस समय के। धातु में सोना, तांबा, कांस, ऐस का प्रयोग, धातु गलाने की विधि से परिचित थे इस समय के लोग। कताई बुनाई का कार्य स्त्री पुरुष दोनों द्वारा किया जाता था। गंधार और सिंध में ऊनी और परुषनी का तट रंगीन वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था। व्यापार वाणिज्य की भूमिका सीमित थी। व्यापार पनी नामक लोगों के हाथ में था। व्यापार वस्तुता वस्तु विनिमय विनिमय द्वारा होता था। विनिमय के रूप में निष्क का उल्लेख हुआ और वैक नाट सूत खैर को कहते थे और रई संपत्ति की गणना मवेशियों से की जाती थी। यानी कि कहने का मतलब है कि आप सोचिए जिसके पास जितनी गाय होंगी, पशु होंगे, उतना ही बड़ा आदमी कहलाएगा। ऋग्वेद संहिता की मूल भाग में किसी के महत्व के तीन शब्द, तीन ही शब्द हैं, उर्वरक, धान, संपत्ति। ऋग्वेद में कृषि संबंधी प्रक्रिया का उल्लेख चतुर्थ मंडल में, में मिलता है। प्राचीन नाम हो गया, आधुनिक नाम। उर्वरा जुते हुए खेत को कहते थे, हल को लांगल कहते थे, गोबर की खाद को करीस कहते थे, हल से बनी नालियों को सीता कहते थे, हलवाहा को किनास कहा जाता था इस समय। अगर उत्तर वैदिक काल में हम लोग आर्थिक व्यवस्था की अगर बात करें तो इस काल में आर्यों के पूर्वी भौगोलिक विस्तार से अर्थव्यवस्था में परिवर्तन हुआ। पशुचारण का स्थान कृषि ने ले लिया। अब आप सोचिए कि पशुचारण के स्थान पर कृषि पर ज्यादा महत्व दिया जाने लगा। इस काल में आर्य प्रमुख व्यवसाय कृषि था और शतपथ ब्राह्मण में कृषि की चार चारों क्रियाएं जुताई, बुआई, कटाई, मड़ाई का उल्लेख मिलता है। और काटक काठक संहिता में 24 बैलों द्वारा खींचे जाने वालों वाले हलों का भी उल्लेख मिलता है। हम लोगों ने, आप लोगों ने तो दो ही बैलों वाले हल को देखा है। यजुर्वेद में भी धान, यव, जौ, मांस, उदर, मूंग, मूंग, गोधूम, गेहूं आदि अनाजों का वर्णन भी किया गया है इसमें यजुर्वेद में। ऋग्वैदिक लोग यो जो यव पैदा करते थे, परंतु इसकी मुख्य फसल धान और गेहूं हो गई अब इस समय। तैत्तिरीय उपनिषद में अन्य को ब्रह्मा और यजुर्वेद में हल को सीर कहा गया। कृषि कार्य में राजा राजकुमार के शामिल होने का उल्लेख भी मिलता है। हल का फाल लकड़ी से निर्मित होता था, जो ऊपरी गंगा घाटी के लिए उपयुक्त था। भूमि पर व्यक्तिगत अधिकार की भावना धीरे धीरे मजबूत होती जा रही थी। उत्तर वैदिक काल में आप देखेंगे चार प्रकार के मृदभांडों का प्रयोग किया गया। काले लाल मृदभांड, काले रंग के भांड और चित्रित धूसर मृदभांड इस युग की विशेषता थी। लाल भांड सर्वाधिक प्रचलित थे, तो इन्हें भी याद रखिएगा। क्या रखिएगा? याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि इस काल में उत्तर पश्चिम भाग में लोहे के प्रयोग के साक्ष्य भी मिले, लेकिन कृषि में इसका व्यापक प्रयोग प्रचलित नहीं हुआ। लोहे उपकरण का प्रयोग मुख्यतः युद्धास्त्र युद्धास्त्रों में, यानी कि युद्ध में जो अस्त्र उपयोग किए जाते थे ना, उन्हीं में प्रयोग होता था। किसी के अतिरिक्त आप देखेंगे विभिन्न प्रकार के शिल्प का उदय भी उदय भी उत्तर वैदिक अर्थव्यवस्था की विशेषता थी। विभिन्न व्यवसायों के अनेक विवरण हमें पुरुष मेघ सूक्त के विवेचन से मिलते हैं, जिसमें धातु शोधक, रथकार, बड़ई, चर्मकार, स्वर्णकार, कुम्हार आदि के उल्लेख भी मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में महाजनी का जिक्र हुआ है। सूतकोर को कुशीदीन कहा गया है। वा, वाजसनेयी संहिता और तैत्तिरीय ब्राह्मण में विभिन्न व्यवसायों की सूची भी मिलती है। उत्तर वैदिक काल में आप देखेंगे मुद्रा व्यवस्था का प्रचलन हो चुका था और परंतु सामान्य लेन देन वस्तु विनिमय द्वारा होता था। यानी कि आपने देखा होगा गांव में जो मटके बेचने आता है ना, उसके बदले आपने देखा होगा वो गेहूं ले जाता है। तो इसे ही एक तरह से आप वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। एक वस्तु आप देखिए, दूसरी वस्तु ले लीजिए। निष्क, सतमान, पाद, कृष्ण आदि माप की विभिन्न इकाइयां इस समय थी। सतमान संभवतः चांदी की मुद्रा थी। वाट की मूलभूत इकाई कृष्ण कृष्णल थी और रतिका और गुंजा भी तौल की इकाई थी इस समय। इस काल में लोहे को श्याम एस्क या फिर कृष्ण एस्क कहा जाता था। तैत्तिरीय संहिता संहिता में ऋण के लिए कुशीत शब्द मिलता है। फिर आप देखेंगे ऋग्वैदिक का धर्म की, तो ऋग्वैदिक धर्म वैदिक आर्यों के अपरिष्कृत भावों की आदिम अभिव्यक्ति है। वैदिक जनजातीय समाज ने अपने आसपास की प्रकृति का अवलोकन किया और प्रकृति की जिन गुत्थियों को वो सुलझा ना सके उन्होंने उसका देवीकरण कर दिया। जैसे सूर्य, पृथ्वी, अग्नि, चंद्रमा, प्रकृति का देवीकरण और पुरुष भावी भाव की प्रधानता इसकी विशेषता थी। वैदिक देवताओं की तीन श्रेणियां थी। आकाश के देवता सूर्य थे, घो घोष थे, वरुण, मित्र, पूषण, विष्णु, ये आकाश के देवता थे। अंतरिक्ष के देवता इंद्र, मारुत, रुद्र, वायु, पर्जन्य, आप। पृथ्वी के देवता अग्नि, सोम, पृथ्वी, बृहस्पति, सरस्वती, ठीक है। और ऋग्वैदिक का धर्म की दृष्टि मान, मानवीय एहलौकिक थी। इनके सबसे महत्वपूर्ण देवता इंद्र थे और ऋग्वेद में सबसे इनसे संबंधित 250 सूक्त हैं और इन्हें पुरंदर, वर्षा का देवता, पुरोविद आदि कहा जाता था। दूसरे महत्वपूर्ण देवता अग्नि थे जिसका संबंध 200 सूक्त है और इन्हें इन्हें यज्ञ के देवता, पुरोहित के देवता, ग्रह देवता माना गया। वे मानव तथा ईश्वर के बीच मध्यस्थ का कार्य करते थे। तीसरे प्रमुख देवता वरुण थे। इन्हें ऋतस्य गोपा यानी प्राकृतिक नियमों के नियमों का रक्षक कहा जाता था। अन्य देवताओं में विष्णु, रुद्र, पुसन, आर्य, मन, मित्र आदि प्रमुख थे। ऋग्वेद में देवियों उषा, निशा, अरण्य, सरस्वती की भी चर्चा मिलती है, परंतु उन्हें देवताओं से नीचे स्थान दिया दिया जाता था, क्योंकि आप सभी जान रहे हैं कि पुत्र यानी से पितृ सत्ता सत्तात्मक समाज है, तो जहां आप देखिए कि पुरुषों को अधिक महत्व दिया जाएगा, उसी तरह देवताओं में भी पुरुष देवताओं को अधिक महत्व दिया जा रहा है और जो देवियां हैं उन्हें कम महत्व दिया जा रहा है। उपासना की दो प्रचलित विधियां थीं, प्रार्थना और यज्ञ थी। और प्रार्थना को अधिक महत्व दिया गया था। यज्ञ में मंत्रोच्चारण, पशु बलि को महत्व महत्व प्राप्त नहीं था। यज्ञ में अनाजों की आहुति दी जाती थी। धर्म का दृष्टिकोण एहलौक एहलौकिक तथा मानवीय था। लोग भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए उपासना करते थे। अब बात करते हैं हम लोग ऋग्वैदिक धर्म की, कि ऋग्वेद में किस तरह, ऋग्वैदिक काल में धर्म किस तरह का था। तो इसमें आप देखेंगे अगर तो आपको देखने को मिलेगा उत्तर वैदिक काल में उत्तरी दोआब ब्राह्मणों के प्रभाव में आर्य संस्कृति का केंद्र बन गया और यज्ञ संस्कृति का मूल था। यज्ञ के साथ साथ अनेकानेक अनुष्ठान और मंत्र विधियों प्रचलित हो गई। ऋग्वैदिक देवता इंद्र और अग्नि का महत्व घट गया इस समय और उनका स्थान प्रजापति जो देवकुल में सृष्टि के निर्माता थे इन्होंने ले लिया। पशुओं के देवता रुद्र इस काल में महत्वपूर्ण देवता बन गए। उत्तर वैदिक काल में इनकी पूजा शिव के रूप में होने लगी। पूषण शूद्रों के देवता के रूप में प्रचलित हो गए जो ऋग्वैदिक काल में पशुओं के देवता हुआ करते थे। इस काल में कुछ प्रतीक चिन्हों का की भी पूजा होने लगी। मूर्ति पूजा के आरंभ होने का आभास भी मिलता है यहाँ से। आराधना का उद्देश्य पूर्व काल की भांति भौतिक सुख की प्राप्ति बना और यज्ञ अब महत्वपूर्ण हो गया। इसमें बड़े पैमाने पर पशु बलि दी जाने लगी। ब्राह्मणों का महत्व भी बढ़ गया। आप सभी जानते हैं कि अभी भी पशु बलि हमारे यहाँ समाज में प्रचलित है, कई जगह दी जाती है। बकरे भैंसा काटे जाते हैं या नहीं? वैदिक काल के अंतिम चरण में पुरोहितों के प्रभुत्व और यज्ञ और कर्मकांडों के विरुद्ध प्रतिक्रिया हुई और जिसकी प्रथम अभिव्यक्त अभिव्यक्ति उपनिषदों में मिलती है। इसमें यज्ञ को कुटी फूटी नौका के समान बताया गया। उपनिषदों में ब्रह्म ब्रह्मा की एकमात्र सत्ता स्वीकार की गई। प्रारंभिक उपनिषदों में तीन आश्रमों ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ का विधान मिलता है। एक प्रमुख दर्शन हो गए, उनके रचयिता हो गए, जैसे चार्वाक भौतिकवादी इसके रचयिता थे, प्रवर्तक थे चार्वाक। सांख्य की कपिल, योग के पतंजलि योगसूत्र, न्याय के गौतम न्यायसूत्र, पूर्व मीमांसा के जैमिनी, उत्तर मीमांसा के बादरायण और वैशेषिक के थे कणाद या कौन थे? ये थे उल, उलूक। कौन थे? उलूक। ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए, तो ये आपका वैदिक काल खत्म हो जाता है। ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल के बारे में हम लोग जान लेते हैं। अगले चैप्टर में हम लोग बात करेंगे छठी सदी ईसा ईसा पूर्व के धार्मिक जो आंदोलन हुए, जिसमें खासकर आप देखिए कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म। और आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए अपने एग्जाम के, जैन धर्म और बौद्ध धर्म से आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। ठीक है, तो आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे। कहाँ जाएंगे हम लोग?